महिलाओं के लिए उनकी बचत ही सबसे बड़ी कमाई होती है और घर में हमारी लाइफ में सबसे अधा इंपोर्टेंट होता है नुट्रीशिस खाना क्योंकि खाने सी हमें दिन पर काम करनी के एनरजी मिलती है, किचन में खाना बनाने के विए सबसे इंपोर्टन होता है राशन, अब राशन को किस सूजबूच से आप लाएं, खर्च करें, बजट के अनुसार, परचेजिंग करें और उसमें पैसे किस तरह से बचाएं, यही कम बचद कर सकते हैं, खाना न तो जरूँट से कम बनाएं, न जरूँट से बहुत जादा बनाएं, कोशिच करें कि खाना जितनी खपत है उत्तह ही खाना बनाएं और अगर बनाएं, बन भी जाता है एक्स्ट्रा तो इसको जितने कम समय में वो इस्तिमाल कर लिए, अब ब चौते टाइम खा लिया आपने, लेकिन उससे क्या होगा, कि कुछ आपको हिस्सा बाद में फैकना पड़ेगा, और जो हमने खाना खाया, देखिए उसकी जो nutritious value है, वो कम होती जाती है, जैसे जैसे उसको आप रिटेन करते जाते हैं, फ्रिज में रखते जाते हैं, उसकी nutritious value जाती है, और ऐसा खाना खाकर बिमार भी बढ़ सकते हैं, तो एक अलग से डॉक्तर का खच्चा और तयार हो जाएगा, तो हमें जरूर से जादा खाना कभी नहीं बनाना चाहिए, और जरूर से कम भी नहीं बनाना चाहिए, उसका कारण मैं बताती हूँ आपको, अगर हमन बना दो, या बहार से पीजा ओडर कर दो, बर्गर ओडर कर दो, हो गया एक्स्टर करचा, तो कोशिश यह करिए कि खाना जरूर से कम भी मत बनाईए, और जरूर से जादा भी मत बनाईए, ये तो बात हो गई खाने की, अब हम बात कर रहे हैं ग्रॉसरी के बारे में, होगा उसके अंदर छोटे-छोटे इंसेक्स हो जाएंगे, और वो आपके किसी भी काम की नहीं रहें, आपको उसके लिए बहुत जादा कई एक्स्टर पैसे भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, सबसे जादा है ग्लास, कई बार आपके देखिए, साथ में देखिए, ज मिर्ची, धनिया, नमाग, जीरा, सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ इसमें इसमें स्टोर कर लिए, बाकिक आपने जो आपके रोज का उसमें से निकाल दिखा लिए पैसे बचाने के लिए बहुत जारूरी है, कि सबजी भी आप उतनी ही खरीजी जिए ज़रूरत है, क्योंक आपने चीनी का दबा खुला चोड़तीजे, सब करिये, तो उसमें इसमें सारी चीटियों हो जाएंगी कि वह चीनी आपके किसी काम किया ने रहेगी, तो जो भी काम करें किचन में सावधानी पूर्वक करिये हमेशा, और देखिए रोज मर्रा काम में आने वाली तीसरा प जो कि रोज रोज दुकान पर जाना भी एक एक एक्स्टर वेस्टेज है, देखिए जित्ती बार आप जाएंगे ना, पैट्रोल खर्च होगा, डीजल खर्च होगा, कितना मेंगा हो रहा है भी, और दूसरे, जब भी जाएंगे लेने जाएंगे आप दो आइटम, लेके स और अचेज गर्में हमेशा है तो अचानक तो आप आप एक ल जवागा जाएंगे लेक्ताइट को आप महान आजाएंगे जातों लोग आप फिज पनाते जाएंगे इन्या, यही कहा है कि जरूर से ज़ादा राशन और जरूर से कम राशन और सब्चीया करीबना दोनों ही तो इस चीजे बिल्कुल गलत है, तो इस चीज पर बहुत ध्हान देना जरूरी है, उन्हे हफते की प्लाणिंग कर दीजे, नाष्ते में क्या बने का बने वालए है, डिनर में या बनने वाली है, और उसी के हिसाब से ग्रॉजरी का अंदाजा लगा लिजए, जैसे हफते का लगाती इसी तरह से महीने का अंदाजा लगा लिजिए और बहुत एक्स्ट्रा समान मग करी दिए और नहीं इधर उधर रखिए दो ही जगे बनाईए एक में प्स्टोरेज जो है सपोस्करी आपने आपके पास पांच किरो चावल है तो इसका एक बड़ा डबब होगा और इसी तरह से और भी जो भी आइटम दाले वगरा जो भी अब इस्तेमार में करते ना सब कुछ चीजे भिगोने वाले आइटम है स्प्राउड्स हैं चोले हैं राजमा है दालमकरी बनाते हैं तो उसके लिए जो साबूद मूद जो होती है सब चीजे उसी इसाफ से लाइए जब भी आप राशन लेने चाहें तो हमेशा कई दुकानों को एक्स्प्लोर करें उस पर्टिकुलर प्रॉडक्स की जो प्राइसे उनको कंपेर करें और जहां आपको सबसे जादा रीजनेवल प्राइस लगती है और सबसे जादा इंपोर्टन यह है कि एक्सपारी डेट भी देख लीचे कोई चीज आसी नहीं जाए जाए जद बाची में कभी भी शॉपिंग करने मच जाए हमेशा एक्सपारी डेट चेक करिए उसके बहाद ही कोई भी जैसे जाएपिकल है कोई भी चीज आप करीद दिया उसको पहले उसकी एक्सपारी डेट जाच ले आता है बेसन है कोई भी चीज हो उसके एक्सपारी डिट चेक करके उसके बाद ही पर्चेसिंग करिए महिने के राशन की ग्रोस्रीज जो आपको चाहिए वो भॉस्रीज की शॉपिंग के लिए कोशिश ये करिए खा पी करी जाए जाए ब्रिक्फस कर कर जाए अच्य तरह अगर से निकलिये हैं पताचरा हलकी बार इस हो लिए गरम समोसे बन रहे हैं पास में हलवाई के दुकान वही काम आप करेंगे, इससे एक वाइदा और भी होगा प्रिक्वस के बाद जाने का कि आपके बच्चे बच्चोटे हैं, इसके बच्चोटे हैं, इसके बच्चों को साथ में लेकर ना जाएं, इससे आपकी कंसेंट्रिशन खराब होगी, दूसरे वो जित करके चॉकलेट, बिस्केट, किंडर जो है, कुछ ना कुछ एक्स्टर सामान आपके उसमें डाली देंगे, और उससे आपका एक्स्टर वाला खर्चा हो जाएं, अपने हस्बेंड को, अगर आपको लगता है कि आपको शॉपिंग में कोपरेटिव हैं और आप मिलजू के खरीदारी करते है दोनों, तो एक पहले ही घर पे बात कर देंगे, यह समान आपके उससे क्या हो कि वहाँ आपको दिक्कत नहीं आएगी, अगर आपने पहले से डिसकस नहीं किया है तो आपके हस्बें अगर गाड़ी में बैठे हैं तो बोलेगी जल्दी से जो भी करीदने हैं फटाफट कर दिने के लिए हम चाहने, एक सब्सक्राइब के साथ यह भी ध्यान रखिए, पता चला आपको जो है एक टमैटो कैचप की जो एक आती है, पाउच आता है, उसकी एक सब्सक्राइब कंपनी ने पास है, अभी सब्सक्राइब अभी यह समझें, नवेंबर चल रहे हैं, यह आपको अभी अ ही नर्याफ एक टिर थी महीने यह एक का लोगी मैच बाए जो खी आए नहीं कर बढ़ं हैं, गाती हैं ओक त्यांंकाष, घुकि जाए के लिए को मαιहतीघ तो वी। से ऑल्किटी में एक जो इस चीम का बहुत घान ठीज रहे जो चीज बड़े बड़े निय कई चीज़ें जो की नुट्रिशिस वाल्यू रखती हैं पनीर घर पे बना सकते हो आप दही घर पे जमा सकते हो में एट एट हो जो कि उसकी फ्रेशनेस जो होगी वह अलग होगी उसको आप रिटेन कर पाऊगे कुछ चीज़ें जो आप बाहर से मंगाते हो वह भी घर आप जो बनाओगे less spicy बनाओगे अच्छ अच्छ ओए जो उसकी बनाओगे तो इसकी freshness और जो पचो की health है उसके लिए उसके रही भी और अच्छ एइए बाकि आप उसको इसको इन्हार यूज कर सकती है पैसे की भच्छ थी ए यह तो एक तरीका और बताते हो आपको कही तो बड़े जो पाउच होते है उनके साथ 1 plus 1 ओटा हुटा है तो महिलाओ को यह करना चाहिए उनकी अची अच्छी फ्रेंट अगर अगर राज़िशन एसे है तो आप उनके साथ शेयर कर लिजे वह सब्सक्रीजाए वह सब्सक्रीजार करें थो सब्सक्रीजार कर लेजी है तो उस चीज में आप इकाम कर सकते हैं इससे अपकी अच्छी बचेत हो जाए अगर आपके घर में कम मेंबर है नुक्लिय फैमली है तो एके किलो की पैकिंग की नमकीन एके किलो के जो ग्रॉसरी आइटम्स आते हैं दाल चावल वगेरा की अलावा में बतारी हूं आपको जि इनके पैकेट एक अलुबुजिय और एक लाइक वो आती है न मून की दालवरी मोगर वो आप लेके आजाते हैं तो क्या होगा वेस्टोगा और खराब हो जाएगा पड़ा पड़ा क्योंकि इता बच्चे खावी नही पाएंगे इक साथ में उसका तेस बदल जाएगा और अब बारिश के मौसमें तो सीधन भी आजाएगा तो आपको इन सब चीजों का बहुत यह थाट एक उत्ते ही अप तब चेस में आप छोटे पैकेट ली दिए 200 ग्राइब तक के मैंसे जादा प्री दिए एक बहुत जरूरी बात घर से जब भी जाए ना देखिए अभी व वही आपके बार बैग होगा तो आप उसको उसके अंदर तुरंत रख लेंगी और कहीं मौल से खरीदारी कर रही हैं तो आज कल क्या है कि बिल्कुल जो प्लास्टिक बैग से बैन होगे हैं और उसमें आपको देते हैं और एक एक थेली के आपसे चार्ज कर लेते हैं तो तों लिच उता है county रहें एक अपको लिचे लिचे साफसुतरा गिलावा तहहले ही लेकर जाहें तो इस कोछ लोगों की सोच जो πुराने वे हमारे हमारे हि तेना रही दाजी नानीशा की सोच बहुत अच्छी दी इस मामले में पुराने लोग कैसे थेला लेके जाते थे घर से जब उने सामान करिगा होता था तो हमें भी वही करना चाहिए वहीने का बजट बनाते वक्त सेदेरी आते ही सबसे पहले ग्रॉसरी के लिए जो खट्चा है जो पैसे है उसका हिसाब लगा कर के अलग निकाल दीजी और कोशिश करिए कि पेमेंट कैश में अगर आप पेमेंट कैश में करेंगे तो कैश खट्चोना का दर दोता है 500 ग गया कैश बैक है आपको अगर पता चलता कि हजार रुपे का सावान करीने पर आपको सो रुपे कैश बैक हो रहा है तो तो देर इस नो प्रॉब्लम इं डूइं ऑनलाइन पेमेंट पर कोशिश रखिए लेखिए जो हमारे पुराने लोग करते थे ना कई चीजें वहां से सीख कि हमें पता चलता है जब कैश जाता है तो हमें दुख होता है और उस इसाब से हम अपरी शॉपिंग कर लेते हैं कितनी बार जाने अन जाने हम से खाना जादा बन जाता है राशन जादा आ जाता है तो उसको सूझबू से कोशिश करके घिक सोचिए कि यह वेस नहीं होना क्योंकि जटा यह सब ग्रॉस्थी के अंदर वेस्टे ज़ना यह पैसों की ही बरबादी है इस पैसे की बरबादी को रोपना है मैड यह फ्रेंड क्योंकि हमें हर हाल में पैसे बचाने बताएगा आपको आज की वीडियो कैसी लगी इस इस आल फो टोड़े थैंक्स वोच और गाओ को आएगा यह पूंस दूएएखची ञ्मूंकि बरबादी को आपको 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 है कोई बचल वधा इस वोटएट, आपको आपको है।